हेलो नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे RRB ALP में जो साइकलोजी टेस्ट होता है जिसे कम्प्यूटर बेस्ट एप्रिटूट टेस्ट भी कहता है इसके बारे में ये टेस्ट किस तरह का होता है और इसमें क्या-क्या कुश्चन्स आते हैं और क्या पैटर्न रहता है इस कुश्चन का क्या टाइमिंग रहती है कितने समय में इसको सॉल्व करना होता है और कितने नमबर इसके लिए चाहिए होता है आपका एक्जाम होता है तो उसमें सबसे पहले CBT 1 और CBT 2 होता है जो कि technical non-technical का mixture होता है उसके बाद जो तीसरा एक्जाम होता है वो एल्पी psychology test होता है जिसे short form में कभी computer based aptitude test भी कहते हैं ठीक है दोस्तों इसका weightage जो होता है आपकी final merit में 30% का होता है यानि के जब भी आपकी final merit बनेगी उसमें जो 70% होगा वो तो आपका CBT 2 का marks का 70% लिया जाएगा और जो जो आपका यह exam होगा psychology test इसका जब 30 इसमें जितने भी number आएंगे उसका जो 30% है उसको वहाँ पर जोड़ा जाएगा आपकी final merit के लिए तो इस exam की भी importance बहुत ज्यादा है और अच्छे से आपको इसकी practice करनी है जनरली बहुत ही काम exams में यह देखने को मिलता है यह वाला test तो इसलिए इसके बारे में ज्यादा किसी को पता नहीं होता है दोस्तो 2019 में मैंने first attempt में इसको clear किया था और एक अच्छा decent score मैंने यहां पर score किया था और दोस्तों इसमें जो psychology test में जो बहुत ही लोग fail होते हैं उसका major reason है कि वह एक तो अच्छे से practice नहीं करते हैं और वो इसको समझ नहीं पाते हैं वो इसको पांच test आएंगे ठीक है यह सब आपको करने हैं यह अलग लग तरीके के पांचो test होते हैं इस वीडियो में हम खाली memory test के बारे में बात करेंगे बाकी आने वाली वीडियो में आपको बाकी चार के बारे में भी बताऊंगा अगर इस वीडियो पर मुझे अच्छा reaction मीला तो मैं बाकी चार के लिए भी वीडियो बनाऊंगा इसमें तो दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे है memory test की memory test में क्या होता है आपको एक computer पे जैसे आपके पहले screen आईगी उसमें आपको एक memory paste दिया जाएगा जिसमें से आपको याद करना होगा और उसके बाद फिर एक question paste दिया जिसमें से फिर उसकी location या मतलब जो memory test की भी part होते हैं पांच type के होते हैं वो भी memory test भी तो उसमें से वो पूछेगा आपको कि यह चीज कहां पर थी या फिर यह से कैसे related था इस तरीके से वो अभी आपको समझ में नहीं आएगा मैं आपको यह करके बताऊंगा तो आपको समझ में आ जाएगा ठीक है इसके बाद following direction है कि आपको जो जो वो मतलब statement देगा वो पढ़के उसकी direction को मतलब follow करना है फिर answer देना है यह भी आपको समझ में आ जाएगा धीर दीरे जब मैं बताऊंगा बस अभी आप क्या है यह देख लीजिए कि कितने type के 5 type के test होते है ठीक है इसका अभी पूरी timing होगेरा सब बताऊंगा तो स मैं अलग अलग पोजिशन पर कुछ पिक्चर लगा दी जाएंगी हाउस की बिल्डिंग्स की अलग तरीके की बिल्डिंग्स की मतलब आइकन जैसे होंगे वो तो वह आपको दे दिये जाएंगे उसके बाद आपको पूरे दो मिनट का time दिया जाएगा उसको memorize करने के पोजिशन पर कॉनसी बिल्डिंग थी है तो सबसे पहले जो अब ही हम बता जाता हूं आपको timing maximum जो मतलब जो 1,2 और 5 जो test है उनके लिए आपको memory page के लिए दो मिनट मिलेंगे और question page के लिए भी दो मिनट मिलेंगे और ये ना आपके दो set में आएंगे मतलब जैसे मैंने पांचो वहीं हाँ आपको दिखाय नो ये जो पांच ये जो 5 टेस्ट भांच रहेंगे पास in मेंगे से कोई तेस्त अएंगे memory टेस्ट के लिए पर आपको और प्रेक्टिस करने है क्योंकि कोई भी 2 आ सकते हैं ठीक हैई तो पांचो के practice करने हैं कोई भी 2 आ सकते हैं पर आ के लिए ठीक है तो मैंने आपको बताया memory page के लिए 2 minute मिलेंगे question page के लिए 2 minute मिलेंगे तो total 4 minute हो गए एक set के उसके बाद दूसरा test आएगा कोई भी और आ सकता है उनमें से ठीक है उसके लिए आपको 4 minute मिलेंगे total memory test के लिए आपको 8 minute मिलेंगे तो सबसे हम पहले बात करेंगे figure processing test की जो मैंने building test बताया था आपको आपको memorize किस तरीके से करना है आपको यह कहनी बनानी है ठीक है एक simple सी कहनी तुरंत आपको बनानी है आपको धिरी धिरी इसकी practice हो जाएगी जब ठीक है यह घर के भार जो है ना यह जो चबोत रहा है इसका पूरा का भारा भार का जो area है यह काला है इसमें कैसमें रस्ता बना हुआ है और यह खिड़के दरवाजा काला है यह ठीक है तो इस तरीके से अब यह तो आप एक काम को जैसे यह यह तीनों एक पूझाची में कोई बहुत बड़ा क्या है कोई इंसरी को इंसरी न सकते हैं दिक हो घार्थ इसमें जाने को रस्ता नहीं पर इसमें दरवाजा खिड़की नहीं ऐसा यह तो ठीक है उसके बाद देख लो यहके यहां पर देखें ति के एक तो घर था तकी तो इस तितीम में युनिवर्सिती थी और युनिवर्सिटी बंद ही अब जब एक बंद जब बंद यानि बच्चों पढ़ा ने तो आ जाएंगे फैक्ट्री में जाएंगे काम करने के लिए ऐसे ऐसे एसे आ गया ऐसे कुछ कुछ भी एटपटा बनाओ जितनी एटपटी आपकी कहानी होगी उतने जल्दी आपको याद होगा ठीक है अब हम इसकी कोशन पेज देखेंगे ठीक आपको अब दो मिनुट लेने हैं और आपने वह जो कहानी बना के हमने याद क्या था उसको देखते हैं उसके बाद यह ज जो डी था और यह जो ए था यह दोनों क्या थे आइडेंटिकल थे बिल्कुल एक जैसी जो दो जो जोपडिया थी ठीक है डी पे शिप्ट थी आपकी इतना याद आ रहा है बी पे क्या थे बहुत सारे घर थे और जो परफेक्ट घर था जिसकी छतकाली थी और वो था वो यह दिशनी चीमनी जली थी उसके बाद आता है फिगर फाइंडिंग क्या करना आपको यह इस तरीके की एक दिखा देंगे जरिक हो पूंटर लेटा उनल यह जोटा फ्थे बड़े की इसके बाद दृसरा चल्ला इसमें जुड़ा हो और उसके बड़े साइज रिखतर है बाद सबसे बड़े साइच का चल्ला है उसके अंदर एक काला डॉट है ऐसा याद कर लिया है यह आपको बस तीन इसके related को image देगा चौथी इमेज यह देगा एक बड़ी बार है उसके अंदर दो लेंस जैसे लगे हैं और लेंस के बीच में से कटे हुए हैं काले हैं ऐसे तीर से साइड में लेफ्ट की तरफ नीचे हैं ऐसे याद रखना है अब बताओ इनमेंसे कौन सा था अब देखो अंसर देखते हैं इसके जो पहले वाले में जो था पहले वाले में यह था ढड़ी ठीडिक हैरो एसे याद किया है क्योंकि उपर और नीचे आ साइड साइड टश था इसकीायर से डूसरे वाले में यह था answer ठीक है तीसरे वाले में left यह था answer चौते में देखो बीछ में dot था यह वाला answer है इसमें आपको थोड़ bisa confusion हो सकते है बाँ निकली वी था इसे करें इसमें और किसी में नहीं है इसमें है तो यह पूरा नहीं है हमने देखा तो पूरा था ठीक है हमने का था दो लैंस लगे हैं बीच में से लेफ्ट साइड से कटे हैं यह वाला आंसर है जाएगा फिगर एंड नंबर मेमोरी टेस्ट है इसमें क्या करना है आपको टोटल 21 इमेजेस मिलेंगी इसके लिए आपको तीन मिनट मिलेंगे मेमो कानी बनानी पड़ेगी अब क्या कानी बनाएं देखो यह तो ऐसा कर लो आप छोटे नंबरों से सुरू करो तो यहां पर सबसे चोटा नंबर आपको क्या मिल रहा है ऐसे ढूंडो को तो टाइम भी लग जाएगा समित चलो खेर मिल गया सोला अब सोला में क्या है यह लड सब्सक्राइब कर सकते हैं ठीक है अब यह जो सोला साल की लड़की थी इसकी चौविस साल के आदमी से साधी हो गई ठीक है और जब उससे पहले जब यह बाइस साल में जब इसकी साधी हुई तब इसने क्या करा लडू बाटे थे इन्होंने जब यह बाइस साल गयोगे थे इन्होंने लडू बाटे थे ऐसा याद कर लो कुछ भी ठीक है मालो कि अब सब कुस्त आप पूरा नंबर से एक सीरीज बना के करोगे ना तो भूल जाओगे इसलिए कुछ अठपटा भी य नमबर की पैंट सी ली थी बताओ 28 नमबर की ठीक है हाती कितने थे 61 एक साथ जा रहे थे ठीक है यह बुड़ा कितने साल का था हमने कब बांटे थे जब हम कितना साल के हुए थे बाइस साल गे ऐसे याद करो यह नहीं करा था फ्लॉपी बताओ कितनी थी 73 की बताओ 73 एंबी की फ्लॉपी यह पटा सा नम जो दिख रही थी हमें में यह 38 की थी याद आगे एकदम इसके लड़की तो मैं पताओ 16 साल की थी और अंगूर कितने रुपए कि लोते 59 तो देखो कितनी आसानी सायाद होगे बस उसके बाद figure memory test में बताता हूं इसमें भी आपको क्या मिलेंगे एक figure से दूसरी figure को relate करके दे देंगे और फिर मतलब इसमें भी 3 मिनट मिलेंगे और 20 question मिलेंगे आपको ठीक है तो इसमें क् को थोड़ा difference मिलेगा मतलब इस लड़की से यह कोई image के चार type देदेगा कौन सी वाली image है वह आपको पहचाननी है ठीक है तो यह लड़की से क्या थी image मतलब रोज धूवत्ती करती थी कितनी चार stick थी इसमें देख लो धियान से ऐसे करें ठीक है CD पर चड़के हम बलब ल एक आपको यह लड़की ती जो देली धूबति ती कितनी चार stick थी अब चार stick थी पर यह जो हवा सी इदर को बह रही थी तो यह B वाला answer हो गया ठीक है CD पर चड़के हम क्या लगाते थे बल्ब लगाते थे तो यह C वाला आंसर हो गया इसमें B है ठीक उसके बाद यह टेली फोन में क्या था घड़ा था सीधा रखा था यह है रगया सीधा रखा हुआ और तो कोई है नहीं तो यह आन्सर हुआ ए ग्यांद हो जाते हैं आप ऐसी कहानी बना जाकरोगी तो याद हो जाएंगे उसके बाद रेल्ड ट्रेक मेमुरी टैस्ट हैगा इसमें आपको 1.5 मिनिट मिलेंगे जैके बीस यह दिये वी रहेंगे तो इसको आप बहुत आदर्सक कर सकते हो इसमें आपको अजीब सा वो बन ऐसे कुछ भी आप अपनी मर्जी से कुछ भी बना सकते हो कुछ भी मैं तो यह बनाया यह नर्ज जकर पक नयात ऐसे आला यह उपर से नीचे तक ठीक है तो इसमें बस यह स्टेशन के नाम है उसके बाद यह आपको फिर एक इमेज देगा अरे यार यह इमेज न तोड़ा सा गलत हो गई है तो बस इसमें देशा है अब यह की जगा यहां पर क्या था यहां पर यहां पर जेड क्या था यहां पर पक ठीक है पी-सी के था यहां पर और यहन नयात यहां पर था ठीक है इस तरीके से यह DUT था यह TUT था इतना याद हो गया ना तो इस तरीके से आपको यह सब याद करने है ठीक है इसमें कोई बहुत वो नहीं है ठीक है यह सब इसके आंसर से देख लीजेगा आप बाद में आप मैच कर लीजेगा ठीक है तो इस तरीक इसके उपर चाहिए साइकलोजी टेस्ट के उपर तो मुझे कमेंट सेक्षन में कमेंट लिख के बताईए जितने ज्यादा कमेंट आएंगे तभी मैं ये वीडियो बनाऊंगा वरना मैं और आगे की वीडियो तो नहीं बनाऊंगा क्योंकि कोई फाइदा तो होते हैं कोई द